नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब? आप मैंसे काफी सारे विद्यार्थियों का प्रश्ण अभी भी यह है कि पटवारी के एक्जाम में कम्प्यूटर डिप्लोमा जैसे की DCA या PGDCA को योगिता के रूप में मागा जा रहा है या नहीं? तो दोस्तों पटवारी का फॉर्म भरने के लिए नियूनितम अरहरताओं में साफ साफ लिखा हुआ है कि आपके पास सिर्फ दो अरहरताएं होनी चाहिए पहला किसी माननिता प्राप्त विश्व विध्याले से इसनातक या graduation की डिगरी दूसरी अरहरता पटवारी चैन परिक्षा हेतू CPCT स्कोर कार्ड हिंदी टाइपिंग एवं कंप्यूटर दक्षता सहित उत्त्रीन होना अनिवार्य है तधा पी CPCT परिक्षा उत्त्रीन ना होने पर चैनित अभ्यर्थी को CPCT परिक्षा नियुक्ति के पस्चात परिक्षा दीन अवधी जो कि तीन वर्ष की होती है उसके अंदर उत्त्रीन करना अनिवार्य होगा तो दोस्तो यहाँ पर सिर्फ दो योग्यताओं की बात करीगी है पहली योग्यता आपके पास graduation होना चाहिए दूसरी योग्यता आपके पास CPCT होनी चाहिए हिंदी में पास एवं computer दक्षता में पास पर दोस्तो अभी आपके पास CPCT नहीं है तो आपके लिए तीन साल का समय दिया जाएगा दोस्तो पटवारी की योग्यता में साफ साफ इंदो विंदो उपर चर्चा करी गई है इसमें कहीं पर भी नहीं लिखा है कि आपके लिए पटवारी वनने के लिए DCA PGDCA या किसी भी अन्य प्रकार के computer के diploma की आविशक्ता है हाँ कुछ समय पहले जो पहले exam हुआ करते थे उन में पटवारी के लिए एक वर्ष का computer डिप्लोमा होना आनिवारे होता था और काफी सारे लोग पटवारी के हिसाब से ही एक वर्ष का computer डिप्लोमा किया करते थे किन्तु अब वह स्थिती नहीं है जिन दो योगताओं का उलेख अभी पटवारी के लिए किया गया है वह है आपके पास एक graduation की डिगरी है और आपके पास CPCT का scorecard हिंडी टाइपिंग एवं computer दक्षिता में पास होने का होना चाहिए फिल हाल नहीं है तो परिविक्छा विथी के दौरान तीन वर्ष के अंदर आप ऐसे उत्तरिन कर लेए अन्य थाप की निवक्ती निरस्त करती जाएगी ऐसा इस notification में कहा गया है तो दोस्तों इसी प्रकार की महत्पूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ लगातार महनत करें तब तक ना रुकें जब तक कि आपको आपका लेक्ष प्राप्त नहीं होता जैहिन बंदे मातरम